हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका Duggu kitchen & vlogs में। फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे बहुत ही मज़ेदार, जायकेदार, सुपर टेस्टी सब्जी की रेसिपी। ये सब्जी बनेगी हमारी कुछ अलग तरीके से, जिसे बनाना बहुत ही सिंपल होगा, लेकिन इसका टेस्ट बहुत ही यूनिक होगा। जिसे ये सब्जी खाना पसंद नहीं होगा वो भी अगर आप इस तरीके से बनाएंगे तो मांग कर खाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, हम बनाना शुरू करेंगे, लेकिन इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और वीडियो हमारा अच्छा लगेगा तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे लिए हैं नेनुआ, जिसे हम घेवड़ा भी बोलते हैं। इनको हम अच्छे से ऊपर से छील लेंगे, इसका छिलका निकाल लेंगे। बहुत ज़्यादा इसे हम दबा के नहीं, हल्का फुल्का ही निकाल लेंगे, क्योंकि ये एकदम ताज़े और नर्म है। मैंने इनको अच्छे से साफ़ कर लिया है धुल के, और अब हम इनको कुछ इस तरीके से थोड़े बड़े-बड़े टुकड़ों में काट लेंगे और बीच से भी इनके हम कुछ इस तरीके से कट का निशान लगाएंगे। जैसे हम बीच में कोई भरवा बनाते हैं, कट करते हैं, वैसे ही हमें इसको काट लेना है। तो मैंने यहाँ पे कुछ और नेनुआ को लेके अच्छे से कट का निशान लगा लिया है। अब हम इसके लिए एक मसाला तैयार करेंगे, जिसके लिए हमें चाहिए धनिया पाउडर। मैंने दो बड़े चम्मच धनिया पाउडर लिए हैं और इसके साथ ही हम इसमें मिलाएंगे थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर। जितना आपको तीखा खाना पसंद हो उस हिसाब से कम या ज़्यादा मात्रा बढ़ा सकते हैं। थोड़ा सा हल्दी पाउडर और थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर। इसी के साथ इसमें हम अदरक लहसुन का पेस्ट भी मिला लेंगे। स्वाद अनुसार नमक मिलाएंगे, बहुत ज़्यादा नहीं लेकिन थोड़ा सा नमक हम इसमें मिला लेंगे, बाकी हम बाद में भी नमक का यूज़ करेंगे। और एक बड़ा चम्मच मैंने यहाँ पे सरसों का तेल भी मिलाया है, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। इन्हें हम अच्छे से मिक्स करेंगे। थोड़ा सा पानी भी इसमें हम मिला लेंगे, लगभग दो से तीन चम्मच। ये एक घोल की तरह तैयार हो गया है, लेकिन बहुत पतला नहीं है, ये ठीक ही है। अब हमने जो इसमें कट लगाए हैं सब्जी में, उसको फिल करेंगे कुछ इस तरीके से, बीच में इनको भर लेंगे। सारे हम जैसे भरवा बनाते टाइम मसालों को फिल करते हैं वैसे ही इसको भी फिल कर लेना है। तो यहाँ पे मैंने सारे जो कट लगाए थे सबको फिल कर लिया है अच्छे से। ये देखिए हमारा ये नेनुआ अब तैयार है फिल होकर के। ले चलते हैं गैस की तरफ इसको। अब गैस पे हम कढ़ाई को गर्म करके उसमें तेल गर्म करेंगे, जिसमें डालेंगे जीरा और थोड़ी सी हींग। तेल आप सरसों का ही यूज़ करें तो अच्छा टेस्ट आएगा। और ये मैंने एक मीडियम साइज़ की प्याज का पेस्ट बना लिया था। प्याज के पेस्ट को भी हमें भून लेना है जीरा के साथ।
तो मैंने यहाँ पे थोड़ा सा अच्छा कलर आया हमारे मसाले में, इसके लिए कश्मीरी लाल मिर्ची भी डाली है। आप चाहे तो हरी मिर्च भी काट करके इसमें मिला सकते हैं और भुन सकते हैं जीरे और प्याज के साथ। मसाले मैंने दो से ढाई मिनट तक भून लिए हैं मीडियम टू लो फ्लेम पे। थोड़ा सा नमक मैंने मसालों में भी मिलाया है, लगभग दो पिंच। और इन्हें हम फिर से चला करके एक से डेढ़ मिनट तक भुनेंगे। मसाले जब हमारे अच्छे से पक जाएँगे तो हमने जिस बर्तन में मसाला बनाया था फिलिंग के लिए, उसी से थोड़ा सा मिला करके पानी डालेंगे लगभग दो बड़े चम्मच। और अब मसालों को पकाने के बाद जो हमने नेनुआ को फिल करके रखा है उसको इसमें मिला लेंगे। कुछ इस तरीके से हम सावधानी से कढ़ाई में रखेंगे। और ये देख सकते हैं फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छे से हमारे ये नेनुआ सेट हो गए हैं, मसाले अच्छे से तैयार हैं। अब हम इनको मीडियम टू लो फ्लेम पे पकाएँगे ढक करके लगभग तीन से चार मिनट तक एक साइड से। यहाँ पे मैंने इसका ढक्कन भी लगा दिया है और पकने दिया है। तो तीन से चार मिनट के बाद मैंने ढक्कन को हटाया है और कुछ इस तरीके से इसका साइड चेंज कर दिया है, क्योंकि हमें ऊपर से भी इनको पका लेना है। नीचे से ये तो पक गए हैं, लेकिन ऊपर से हम इनका साइड चेंज करके फिर से पका लेंगे। तो कुछ इस तरीके से मैंने सावधानी से इनको पलट दिया है। ये देखिए, ये सब्जी जो हमारी बनेगी फ्रेंड्स बहुत ही टेस्टी बनेगी। इसका फ्लेवर अलग ही होगा नॉर्मली जो हम नेनुआ की सब्ज़ी बनाते हैं उससे। मैंने इसको पलट दिया, साइड चेंज हो गया। अब हम इसको फिर से ढक के तीन से चार मिनट दूसरे साइड से भी पका लेंगे। तो मैंने चार से पाँच मिनट के बाद ये ढक्कन हटाया और अब ये देखिए मैंने चेक किया है, सब्जी हमारी अच्छे से पक गई है, एकदम बढ़िया से सॉफ्ट हो गई है। इसे अब हम खाने के लिए सर्व कर सकते हैं। तो यहाँ पे अब हमें गैस को ऑफ़ कर देना है और इसे खाने के लिए सर्व कर लेना है। तो फ्रेंड्स, हमारी ये नेनुआ की स्वादिष्ट, मज़ेदार, जायकेदार, टेस्टी सब्जी बनके तैयार है। इसे हम चावल, रोटी किसी भी चीज़ के साथ आराम से खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगेगी। तो फ्रेंड्स, आपको ये रेसिपी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब।